तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Study Vishal में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो है Hp forest guard के लिए जो है Science के टॉप 50 क्वेश्चंस करेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप जो है 50 में से 30 प्लस जो है करते हैं तो दोस्तों आपकी जो तैयारी है वो बिल्कुल सही चल रही है। तो दोस्तों इसका पीडीएफ भी आपको जो है प्रोवाइड जरूर करवाया जाएगा। तो दोस्तों आपको जो है लगभग 800 क्वेश्चन जो है यहाँ पे करवाए जाएंगे टॉप 50 क्वेश्चंस के। तो दोस्तों आज से जो है हमारा पहला जो है ये स्टार्ट हो रहा है। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? The functional unit of life is कोशिका, अंग, उत्तक या नाभिक। ठीक है दोस्तों, तो आपको जो है इसका आंसर बताना है और आपको जो है मैं आंसर जो है जल्दी जल्दी बताऊंगा। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं जो आंसर जो है जल्दी बोल रहा हूँ दोस्तों, आप जो है अपनी वीडियो को जो है पॉज कर सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये जो है आ, किसी न किसी एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों इसका पहले का जो आंसर है वो हो जाएगा कोशिका। ठीक है, तो जीवन की मूलभूत इकाई जो है वो है कोशिका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कोशिका के बारे में जो है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कोशिकाओं के आकार और अमाप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं। प्रत्येक कोशिका में जो है निष्पादन की अपनी क्षमता होती है। सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान हैं। ठीक है दोस्तों, एनडीए में क्वेश्चन पूछा गया है ये। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उसका आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर डी, सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं जो होती हैं वो विद्यमान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, ये भी क्वेश्चन जो है पूछा गया है। निम्नलिखित में से जो है कौन सा कोशिकांग पादप कोशिका में जो है पाया जाता है किंतु जंतु कोशिका में जो है नहीं पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, chloroplast. Next question पे चलते हैं। कोशिका का जीवित अंग जीवद्रव्य प्रोटोप्लाज्म जो है कहलाता है। दोस्तों इसको भी आप जो है याद रखेंगे, कोशिका का जीवित अंग होता है वो जीवित अंश जीवद्रव्य जो होता है वो होता है प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, प्रोटोप्लाज्म तो यह किससे बना होता है, इसका आपको जो है आंसर बताना है। ठीक है, तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन का मैं आपको आंसर बताने जा रहा हूँ। तो उसका इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोशिका द्रव्य, केंद्र द्रव्य और अन्य कोशिकांग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अस्सी प्रतिशत से अधिक कोशिका सेल में पाया जाने वाला पदार्थ जो है कौन सा है? प्रोटीन, चर्बी, खनिज या जल। ठीक है दोस्तों, आपको ये क्वेश्चन बताना है। तो सब सबसे ज़्यादा रहता है वो रहता है जल। ठीक है, वाटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से जो है किन कोशिकाओं में नाभिक नहीं होती? ठीक है, तो न्यूक्लियस जो है नहीं होता है, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाल रक्त कोशिका। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन से कोशिकाओं के आत्मघाती बैग जो है कहे जाते हैं? दोस्तों प्रीवियस वीडियो में आपको जो है मैंने क्वेश्चन करवाया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो लाइसोसोम जो है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, आप इन क्वेश्चन को जो है थोड़ा भी स्किप ना करें, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे आप इन क्वेश्चन को याद ही कर लीजिए, ये आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट जो हमारे पास है, निम्नलिखित कोशिका अंगकों में से कौन सा एक अर्ध पारगम्य है? ठीक है, तो ये दोस्तों आपको इसका आंसर बताना है। इसका सही आंसर हमारे पास है वो है कोशिका झिल्ली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसको कोशिका का पावर प्लांट भी कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, देख लीजिएगा। तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी, माइटोकॉन्ड्रिया को जो है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक, इसको जो है कोशिका का जो है पावर प्लांट कहा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है कौन सा होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हमारे पास है, तो कोशिका का जो शक्ति स्रोत होता है वो भी माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ठीक है, याद रखेंगे। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया जो है नहीं पाया जाता, ठीक है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है, तो इसका सही आंसर है रेड ब्लड सेल, यानी कि ठीक है, लाल रक्त कोशिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जो है कोशिका का नियंत्रण केंद्र कौन सा है, ठीक है। तो पहले तो आपको क्वेश्चन पूछा गया पावर प्लांट, अब नियंत्रण केंद्र जो है आपको पूछा गया है, ठीक है, कोशिका का, ठीक है, तो वो आपको जो है बताना है, ठीक है। तो उसका सही आंसर हमारे पास है वो है केंद्रक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्नलिखित की कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है, तो वो आपको बताना है किसकी जो है सूक्ष्मतम सबसे छोटी जो है जीवित कोशिका है। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। इसका सही आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा, ठीक है, याद रखेंगे। डीएनए का संबंध जिस अति मूल प्रोटीन से है उसे क्या कहते हैं, गैर एल्ब्यूमिन, हिस्टोन, गैर हिस्टोन या एल्ब्यूमिन, ठीक है दोस्तों। तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर है हिस्टोन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। सात तारीख से पहले पहले हम जो है आपको ये 800 क्वेश्चन का जो वीडियो है वो आपको प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक कोशिकीय कोशिकांग समूह में डीएनए होता है, ये आपको बताना है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन के आप आंसर देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर हमारे पास है ऑप्शन नंबर ए, सूत्र कणिका, केंद्रक या हरित लवक, तीनों, ठीक है। डीएनए की नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए की पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में क्या समाविष्ट होता है। एक इसको देख सकते हैं आप, इसके ऑप्शन पढ़ सकते हैं, मैं आपको आंसर बताने जा रहा हूं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चिकनी अंतर्द्रव्य जालिका के अनुरूप कार्यों में से एक कार्य है, ठीक है। तो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन आपके पास है, तो इसका सही आंसर है विषैले पदार्थों का निर्विषीकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों, सभी क्वेश्चन जो है आए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तभी आपको ये क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। निम्नलिखित में से जो है डीएनए में मौजूद रहता है किंतु आरएनए में मौजूद नहीं रहता है, बताएं। तो क्वेश्चन नंबर एटीन हमारे पास है, इसका सही आंसर है थायमीन, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। आरएनए का प्राथमिक कार्य होता है दोस्तों, दोनों ये क्वेश्चन जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आरएनए का जो है कार्य क्या होता है ये आपको बताना है, तो इसका सही आंसर है प्रोटीन का संश्लेषण, याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आरएनए का कार्य होता है प्रोटीन संश्लेषण। और राइबोसोम्स होते हैं, क्या होते हैं ये, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारे पास, इसका सही आंसर है आरएनए। तो इसको आप जो है याद रख सकते हैं, आरएनए और आर से ही राइबोसोम्स पढ़ रहा है और आर से ही आरएनए, तो दोस्तों राइबोसोम्स क्या होते हैं, आरएनए, ठीक है, इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, आनुवांशिक यूनिट अर्थात जीन होते हैं, जीन क्या होते हैं ये आपको बताना है, ये भी क्वेश्चन जो है पूछा गया है, ठीक है। तो ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन आपको इसको आंसर बताना है। तो गुण सूत्रों में, ठीक है, यानी कि क्रोमोसोम्स आनुवंशिक यूनिट जो है जीन होते हैं गुणसूत्रों में, ठीक है, यानी कि क्रोमोसोम्स में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 22, डीएनए की द्विकुंडलिनी संरचना किसके द्वारा जो है दी गई थी? 22 नंबर क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हमारे पास है वो है वाटसन और क्रिक द्वारा द्वारा दी गई थी। सबसे पहले डीएनए को अलग किसने किया था? तो ये भी आपको जो है पता होना चाहिए और ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हमारे पास है वो है फ्रेडरिक हॉक मिस्चर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, डीएनए के दो स्ट्रैंड जो हैं बंधे होते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका सही आंसर है हाइड्रोजन बॉन्ड्स द्वारा, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, डीएनए के एक तुंग स्ट्रैंड से आरएनए से आरएनए में आनुवंशिक सूचना के प्रतिरूपण की प्रक्रिया जो है क्या कहलाती है, ये आपको पता होना चाहिए। 25 नंबर क्वेश्चन है ये, तो इसका सही आंसर मैं आपको बता दूं, इसका सही आंसर है अनुलेखन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, बताएं 26 नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। तो इसका सही आंसर है बी, खुराना ने। और दोस्तों आपको जो है आरएनए और डीएनए का फुल फॉर्म भी जो है इसमें जो है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना है, ठीक है, और अपने मार्क्स भी। 27 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, तो इसका सही आंसर डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? उपयुक्त सभी, माता पिता, बलात्कारी या चोर, ठीक है। तो डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग जो है किसके लिए किया जाता है? तो आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव कोशिकाओं में आनुवंशिक लक्षणों के नियंत्रणों में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? 28 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डीएनए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो दोस्तों बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 29 नंबर क्वेश्चन को जरूर याद रखिएगा। पुरुष में पुरुषतत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 29 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, एक्स वाई होंगे, ठीक है। तो तभी जो है पुरुष में पुरुषतत्व के लिए जो है गुणसूत्र जो है ये उत्तरदायी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होगा? दोस्तों जो प्रीवियस क्वेश्चन है वही जो है इसका आंसर है एक्स और वाई, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है 30 का, ठीक है, याद रखेंगे। और अगर एक्स एक्स रहता है तो लड़की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही होगा, ठीक है। पुरुष का जो है वाई होना चाहिए और जो लड़की है उसका एक्स होना चाहिए, तभी जो है बालक जो है का जन्म होगा, ठीक है, याद रखेंगे आप। पुरुष का वाई और गर्ल का एक्स, तभी जो है बालक मतलब भी बॉय, ठीक है, वाई एक्स भी आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। और अगर एक्स एक्स रहता है तो गर्ल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है? थर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपका, इसका सही आंसर है केवल समसूत्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, गुणसूत्रों की आकृति विज्ञान का अच्छी तरह से अध्ययन किससे किया जा सकता है? थर्टी टू नंबर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर है मध्यावस्था, ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषाणु में निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता जो है नहीं होती है? ठीक है दोस्तों, तो थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का आंसर हमारे पास होगा कोशिका भित्ति की मौजूदगी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, विषाणुओं में जो है क्या होता है, ठीक है, तो ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है या तो आरएनए दोनों में से एक होता है, या आरएनए होगा या डीएनए, मतलब दोनों ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों को संक्रमित करने वाले अधिकांश विषाणुओं में जो है क्या होता है? ठीक है, तो थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, केवल दोहरे तंतुगुच्छ वाला आरएनए, ठीक है, सीडीएस में क्वेश्चन जो है पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित विषाणुओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? ठीक है, तो इसको आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से विषाणु अपने आहार का संश्लेषण जो है कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो भी जो है जहाँ से मैं अभी आपको 800 क्वेश्चन करवाऊंगा उसी बुक में से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो निम्नलिखित में से जो है सर्वप्रथम किस वायरस की जो है खोज हुई थी? थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर है option number C, T M V virus की खोज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स मानव प्रतिरक्षाहीनता विषाणु के द्वारा जो है क्या होता है? ठीक है, बताएं। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, इसका सही हो जाएगा रेट्रोवायरस। याद रखेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, ठीक है, याद रखेंगे। जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग जो है किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ या विषाणु, ठीक है, तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसको, ठीक है, सॉरी इसका विषाणु होगा ऑप्शन नंबर डी, विषाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इबोला क्या है? वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ या कवक, ठीक है, तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर हमारे पास है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्टी का ए, ठीक है, वायरस, इबोला जो है एक वायरस है, ठीक है। दूध के दही के रूप में जमने का कारण है, तो दोस्तों यहाँ से आप इसको देख पा रहे होंगे, थोड़ा ब्लर सा है, ठीक है, इसका सही आंसर है लैक्टोबैसिलस, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से जो है कौन सा नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है? ठीक है, तो इसका आंसर जो हमारे पास हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राइजी राइजीबियम, ठीक है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु किस पौधे की जड़ के साथ जो है संयोजन करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दालें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाई जाने वाली नत्रजन स्थिरी स्थिरीकरण जीवाणु है, तो वो कौन से हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, सहजीवी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अनुवांशिक हेरफेर द्वारा प्राकृतिक पृथकों से विकसित जीवाणुओं का कौन सा जीवाणु विभेद जो है समुद्र में बिखरे तेल का निवारण करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है? तो 45 नंबर जो क्वेश्चन हमारे पास है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्यूडोमोनास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेशन खाद्य परीक्षण में मदद करता है। तो 46 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की दर को कम कर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवायवीय स्थिति में जो है जैविक पदार्थ के जीवाणु अपघटन को जो है क्या कहते हैं दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर 47 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किण्वनीकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48 नंबर क्वेश्चन, जीवों के निम्नलिखित प्रकार में से छत्रक किससे जो है संबंध है, ठीक है। तो 48 नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कवक यानी कि फंगाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, सामान्य खाद्य छत्रक मशरूम जो है क्या होता है, ठीक है। 49 नंबर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा कसकर ठसा ठस भरे कवक का जाल, ठीक है, उसको जो है मशरूम जो है कहा जाता है। यीस्ट मिलाने पर जो है गूंदे हुए आटे के उठने का कारण क्या? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जो है नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। इसका और ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्मोचन, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर था इसका, ठीक है दोस्तों। तो 50 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं और आपको जो है पीडीएफ जो है जरूर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। और प्रीवियस वीडियो का जो है हमने जो है अभी हम जो है वीडियोस के साथ थोड़ी देर बाद जो है आपको इस का जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड करवा देते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद। और नेक्स्ट वीडियो आपको जो है जरूर प्रोवाइड करवाई जाएगी 50 क्वेश्चंस की। धन्यवाद।